नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल car point hindi के एक नए वीडियो में। दोस्तों आप लोग कई तरह के क्वेश्चन पूछते रहते हैं, इनमें से ही एक हमारे सब्सक्राइबर ने इतना क्वेश्चन पूछा है कि उन्होंने थ्रोटल बॉडी को क्लीन कराया था और थ्रोटल बॉडी को क्लीन कराने के बाद उनकी गाड़ी का जो इंजन का RPM है वो ज़्यादा हो गया है। कुछ कंडीशन में दोस्तों ऐसा भी होता है थ्रोटल बॉडी क्लीन कराने के बाद RPM कम या ज़्यादा होता रहता है, यानी फ्लक्चुएट होता रहता है। और कुछ कंडीशन में ऐसा भी होता है कि RPM कम हो जाता है, गाड़ी बार बार बंद पड़ने लग जाती है। और कुछ कंडीशन में ऐसा भी होता है दोस्तों कि थ्रोटल बॉडी को खुलवा के क्लीन कराने के बाद कोई भी दिक्कत नहीं आती। तो आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि ऐसा क्यों होता है और इसका क्या उपाय है। देखिए दोस्तों, जब भी हम थ्रोटल बॉडी को खुलवा के यानी कि पूरी तरह से डिसअसेंबल करके उसको क्लीन कराते हैं और उसके बाद उसको फिट करते हैं तो उसका जो कैलिब्रेशन है वो आउट हो जाता है, यानी ई सी एम जो होता है उसको प्रॉपर से जो है जो कमांड देता है वो पहले की तरह नहीं दे पाता। तो इसके लिए हमको क्या कराना पड़ता है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो समाधान है एक्चुअली दोस्तों, जब भी हम थ्रोटल बॉडी को डिसअसेंबल करके खुलवा के क्लीन कराते हैं और फिर से फिट करते हैं तो उसके बाद थ्रोटल बॉडी कैलिब्रेशन कराना होता है। और ये जो होता है ओ बी डी डिवाइस के द्वारा होता है, ओ बी डी पोर्ट के द्वारा होता है या फिर जो है सॉफ्टवेयर के थ्रू किया जाता है। तो इस वजह से दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है। और अभी आपको समझ में आ गया होगा थ्रोटल बॉडी को क्लीन कराने के बाद जो है RPM कम ज़्यादा क्यों होता है और इसका समाधान क्या है। एक बात और मैं आपको कहना चाहूँगा दोस्तों, जब भी आप अपनी गाड़ी की थ्रोटल बॉडी को क्लीन कराएं तो कोशिश कीजिए अगर कोई दिक्कत नहीं आ रही है, RPM कम ज़्यादा नहीं हो रहा है या कोई इशू नहीं है, तो उसे डिसअसेंबल करके यानी कि खुलवा कर क्लीन ना कराएं, केवल स्प्रे के माध्यम से ही क्लीन कर दे। जो थ्रोटल बॉडी क्लीनर आता है मार्केट में उसको लेकर आप क्लीन कर सकते हैं स्प्रे के माध्यम से, ठीक है ना। क्योंकि थ्रोटल बॉडी जो होती है उसकी सेटिंग बिगड़ने की वजह से कई तरह के इशू आ जाते हैं गाड़ी में, जैसे गियर में फर्स्ट गियर में वाइब्रेशन करना या इंजन में कंपन ज़्यादा होना या जो RPM वो कम हो जाना या ज़्यादा हो जाना। तो इस बात का आप ध्यान रखें, ज़रूरत हो तभी आप जो है इसे क्लीन कराएं डिसअसेंबल करके, अदरवाइज़ आप स्प्रे के थ्रू जो थ्रोटल बॉडी क्लीनर आते हैं उसके थ्रू क्लीन करा सकते हैं। तो उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपका जो क्वेश्चन था उसका आंसर भी आपको मिल गया होगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।